डायरेक्टर मिलन लथूरिया की फिल्म बाद शाहो रिलीज हो गई ये एक पीरियड ड्रामा फिल्म है जिसमें अजेद देवगन इमरान हाश्मी इलियाना डिक्रूज ईशा गुपता लीड रोल में है फिल्म की शूटिंग राजस्थान में की गई है फिल्म की स्टार कास्ट हिमरान इलियाना और ईशा से बादचीत की और फिल्म की शूटिंग से जुड़े अपने अनुभव शेयर किये जोदपूर की असली जेल में की गई फिल्म की शूटिंग फिल्म में इलियाना डिक्रूज रानी के किरदार में है फिल्म के एक सीन में उन्हें जेल में बंद दिखाया जाता है इलियानवा ने बाचीत के दहरान बताया कि इस सीन की शूटिंग जूदपूर की असली जेल में की गई थी इस जेल में शूटिंग का उनका अनुभव भयानक रहा उन्होंने बताया कि ये एक रियल जेल थी जो बेहत गंदी और बदबूदार थी जेल में इतनी ज्यादा बदबू थी कि मुझे तो उल्टी आने लगी थी जिस सेल में शॉट लिया गया था वहां मुझे थोड़ी देर में अजीब सा महसूस होने लगा था सेल के फर्ष और चदरों पर धूल की मूटी परत जमी हुई थी यहां के कैदी कैसे रहते होंगे सोच कर ही घबराहट होती है ईशा गुपता ने बाचीत के दोरान अपना अनुभव को बताया राजस्थान की रियल लोकेशन पर फिल्म की शूटिंग की गई थी फिल्म की शूटिंग जे इसलमेर और बीकानेर की लोकेशन पर हुई थी उन्होंने बताया जिस हिस्से में हम फिल्म की शूटिंग कर रहे थे वो जगया इंडिया पाकिस्तान की बॉर्डर के बहुत करीब थी इन 10 दिनों में हमें से किसी के भी सेलपोन में नेटवर्क नहीं था राजस्थान हमें शूटिंग करने का अनुभव अच्छा रहा हम लोगों ने चूने का खदानो रेत की आदी और उंटों के बीच फिल्म की शूटिंग की इमरान हाश्मी इमरान हाश्मी ने बताया फिल्म की शूटिंग किसी फन से कम नहीं थी मैंने पहले भी फिल्म के डायरेक्टर और को स्टार के साथ काम किया है हम एक दूसरे को अच्छी तरह जानते हैं और हमारे बीच रिलेशन भी काफी फैमिलियर है सेट पर ऐसा लगता था जैसे हम एक ही परिवार से हैं उन्होंने बताया मैंने ईशा के साथ दो फिल्म जिन्नत दो और राजटीन में काम किया है मिलन के साथ दड़्डर्टी पिक्चर और वनस अप ओने टाइम इन मुंबई में काम किया वहीं अजे के साथ दिल तो बच्चा है जी और वनस अप ओने टाइम इन मुंबई में काम किया है इमरान हाश्मी बतादे कि फिल्म में इमरान ने रोड साइड रोमियो का रोल प्ले किया है इस केरेक्टर को निभाने के लिए इमरान ने अपनी बाड़ी पर टैटू पर भी बनवाई थे क्या उन्होंने बाड़ी पर टैटू बनवा रखा या फिर वे बनवाना चाहते हैं सवाल के जवाब में उन्होंने बताया फिल्म में मेरे केरेक्टर के हिसाब मेरे एक हाथ पर से एकस गरल और दूसरे हाथ पर का टैटू है लेकिन रियल लाइफ में मुझे टैटू बनवाना पसंद नहीं है इन्हें बनवाने के बाद इन्हें हटाना बहुत ही मुश्किल होता है इसलिए न तो मेरी बोडी पर कोई टैटू है और नहीं मैं बनवाना चाहता हूँ